Hi everyone, welcome to SP chemistry classes. आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ हमारा जो रीअरेंजमेंट सीरीज चल रहा है, रीअरेंजमेंट रिएक्शन name reaction के जो सीरीज चल रहे हैं उसी से रिलेटेड वीडियो। जैसे मैंने बाकी वीडियोस को पढ़ाया बिल्कुल उसी सीक्वेंस में पढ़ाएंगे। अभी आपके लिए नेम सरप्राइज रहेगा, वो मैं नहीं बताऊंगी। और आपको ना वीडियो के लास्ट में इस name reactions को करने के लिए, मतलब विद इन सेकेंड आप कैसे एग्जाम में इसको कर सकते हो, क्या क्या चीज़ें आपके ब्रेन में होनी चाहिए वो मैं बताऊंगी, पर वीडियो के लास्ट में बताऊंगी। क्योंकि आप अगर शॉर्ट ट्रिक पहले ही सीख जाते हैं तो मैकेनिज्म को करने में इंटरेस्ट नहीं दिखाते। जबकि मैं बार बार बोलती हूँ कि किसी भी name reactions के लिए नेम याद रहना ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी है रिएक्शन को कराने आना। आप csir net के एग्जाम देने गए, जैसे ही आपको कोई रिएक्शन दिखा ना, आपके पेन एकदम घूमना स्टार्ट हो जाना चाहिए। organic reactions को जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे, उसके मैकेनिज्म को जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे, आपके प्रोडक्ट तो वैसे निकल जाएंगे विदाउट किसी name reactions को लर्न किए, है ना। तो बिल्कुल उसी पे फोकस करेंगे। मैं डायरेक्ट अभी फिर से एक रिएक्शन लिख रखा है, उसी रिएक्शंस को डिटेल में उसके मैकेनिज्म को आपको समझाने वाली हूँ। और मैकेनिज्म को समझते ही आप रिएक्शंस को बहुत ही ईजी वे में कर देंगे। तीन चार स्टेप वाले रिएक्शन है, जैसे बिल्कुल किस में आता है, GATE and csir net के एग्जाम में आता है, बिल्कुल वैसे पढ़ते हैं, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैं csir net से रिलेटेड जितने भी सिलेबस है वो सारा कंप्लीट कराने वाली हूँ और आपको यूट्यूब में फ्री में मिल रहा है ना। आपके लिए मैं इतना ज़्यादा मेहनत कर रही हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को। मुझे थोड़ा सा सपोर्ट चाहिए और मुझे मोटिवेशन तो मिलते रहना चाहिए, राइट। स्टार्ट करते हैं। अगर मैं इस रिएक्शन की बात करूँ तो इसे थोड़ा ओपन करके लिख लेते हैं। चलो, मैंने एक थोड़ा अमीन ही लिया, इसने इसने क्या रख क्या किया है, प्राइमरी अमीन लिया, उसकी रिएक्शन नाइट्रस एसिड से कराया लो टेम्परेचर पे, तो प्रोडक्ट ए मिल रहा था। फिर उसको हीट कर दिया तो प्रोडक्ट बी मिल रहा। फिर उसमें कुछ रीअरेंजमेंट हुआ होगा, लिख दिया उसने रीअरेंजमेंट होना है, और लास्ट में उसकी वाटर से रिएक्शन कराया तो हमारे पास प्रोडक्ट मिल जा रहा है। सो हमें सबसे पहले तो इसी को देखते जाना है वन बाय वन, है ना। तो सबसे पहले मैं क्या करती हूँ, मैंने ना एक अमीन ले लिया, चलो एक बड़ा चैन ले लिया है मैंने अमीन का, और उसकी रिएक्शन फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे दे रखा है उसकी रिएक्शन हम करते हैं नाइट्रस एसिड से। H N O two is a nitrous acid. Temperature बहुत ही कम रहेगा जो दे रखा है उसने, ठीक है। अब उसको देखते ही आपको नाम याद आ गया होगा ना कौन सा name reaction है, है ना। इतना मैं बता दूं कि ये एक ऐसा रिएक्शन है जिसमें इसको हटा के एन टू बचा दिया जाता है, सीधे एन टू बना देना बाद में। लेकिन अभी सीखो मैकेनिज्म कैसे बनता है। तो मैकेनिज्म सीखने की बात करूँ तो जो नाइट्रस ऑक्साइड है उससे हमें पता चलता है कि अगर इसे ब्रेक करें तो ये ओ एच नेगेटिव और एन ओ पॉजिटिव में ब्रेक होगा होगा देख रहे हैं, समझ आ रहा है। तो मेरे पास है एन ओ पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव। अब आप ना रिएक्टेंट को गौर से देखो कि यहाँ पे ओ एच नेगेटिव आगे अटैक कर सकता है या एन ओ पॉजिटिव अटैक कर सकता है। रिएक्टेंट को देखिए गौर से, जैसे हमेशा सिखाती हूँ, आप यहाँ पे देख रहे हो कि यार कुछ दिख नहीं रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा है। हाँ, पर मुझे एक चीज़ दिख गया कि जो नाइट्रोजन है उस पर लोन पेयर प्रेजेंट है। नाइट्रोजन थ्री बॉन्ड बना रखा है, हमें पता है इसके पास लोन पेयर प्रेजेंट है। तो जैसे ही मुझे पता चल गया कि नाइट्रोजन के पास लोन पेयर प्रेजेंट है, अब मेरा ब्रेन थोड़ा सा वर्क करना शुरू कर दिया। किया यहाँ पे जो लोन पेयर है वो आगे जा करके हमारे नाइट्रोजन पे अटैक मारेगा, क्योंकि इसके पास पॉजिटिव चार्ज है, वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। जैसे ही वो वहाँ जाके अटैक मारा, सो हमारे पास जो आने वाले प्रोडक्ट है वो क्या हो गया, C H two, C H two, यहाँ पे है एन, और एन से अब अटैच हो गया है आपका एन ओ, अटैच हो गया। और इसी एन के पास पे हमारे पे क्या थे, दो हाइड्रोजन, मतलब नाइट्रोजन ने तो बना रखे अब फोर बॉन्ड्स, तो फोर बॉन्ड बना लिया तो इसके पास आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, और नो डाउट ऑक्सीजन के पास अभी भी लोन पेयर्स तो है ही, है ना। इतनी चीज़ें हमें समझ आ गया यहाँ से, क्लियर है। आगे के अगर मैं प्रोसीजर देखूँ तो मुझे समझ आता है कि इसके पास पॉजिटिव चार्ज है जिसको उसे हटाना है, और यहाँ पे लोन पेयर है, तो क्या करेगा, एसिडिक हाइड्रोजन को ये ले लेगा, एसिडिक हाइड्रोजन को क्या करेगा वो एक्सेप्ट कर लेगा। तो जैसे ही उसने एसिडिक हाइड्रोजन एक्सेप्ट किया, आगे का रिएक्शंस क्या हो जानी है, आगे बन जाना है हमारा R C H two C H two N, H तो रहेगा ही इसके साथ, एन ओ और ओ के साथ एक हाइड्रोजन। अब यहाँ पे इसके पास आ गया पॉजिटिव चार्ज और यहाँ पे आ गया लोन पेयर, हो गया। ऑक्सीजन पॉजिटिव चार्ज नहीं रख सकता, इज अ मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव। तो अब मैं क्या करूँगी, इसकी शिफ्टिंग करा देती हूँ। ऐसे क्या कराते हैं, इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग करा देते हैं। बस नॉर्मल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ही है, शिफ्टिंग करा दिया इलेक्ट्रॉन का। C H two, C H two, ये एन, यहाँ पे इसके पास एच तो है ही। इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग होने से ये डबल बॉन्ड यहाँ बन गए और यहाँ बन गया ओ, और ओ के साथ बाद में सोचोगे क्या है। वैसे भी ऑर्गेनिक में बहुत सुंदर सा नोट्स बनाना होता है, है ना, पेरेंट्स को दिखाना होता है हम केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं। चलिए इतना हो गया। अब जैसे ही मैंने ये बनाया तो आपको पता चल गया है कि इसके पास फिर से लोन पेयर, यहाँ पे तो पॉजिटिव चार्ज आ ही गया है, तो फिर से वही रिएक्शन होगा जो थोड़ी देर पहले हुआ था। इसके ये जो है वो एसिडिक हाइड्रोजन को एक्सेप्ट कर लेगा, ले लेगा। जैसे ही वो एसिडिक हाइड्रोजन को लेगा तो आगे वाले रिएक्शंस में हो जाएंगे हमारे सी एच टू। कुछ नहीं है, बस मज़ा आ रहा है करने में, कोई भी बहुत बड़े बड़े रूल्स कुछ नहीं लगा रही हूँ, सिंपल सेम वे को फॉलो कर रही हूँ और वो बनते जा रहा है। ऑक्सीजन एच और ये एच हो गया। ऑक्सीजन पे फर्दर आ गया पॉजिटिव चार्ज। अब ऑक्सीजन ने वाटर बना रखा है, इसे गुड लिविंग ग्रुप, तो वो तो लिव कर जाएगा, पर लिव कैसे करेगा? तो लिव कुछ ऐसे करता है, ये यहाँ पे है मेरे पास लोन पेयर है ना, तो क्या करेगा ये यहाँ पे इलेक्ट्रॉन देगा और ये यहाँ से इलेक्ट्रॉन लेकर के लीव कर जाएगा। ये यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स अपना देगा जो लोन पेयर है उसको, और ये यहाँ से लीव कर जाएगा। तो ओवरऑल मेरे पास बन जाते हैं अब क्या, R C H two C H two N two. इसको क्या बोलते हैं हम, डाइएजोनियम साल्ट। क्या बोलते हैं इसको, डाइएजोनियम सॉल्ट। मैंने क्या बोला था शुरू में ही, कभी भी आपको अगर एमीन दिया है, प्राइमरी अमीन दिया है, उसकी नाइट्रस एसिड के साथ रिएक्शन करा रहा है, तो कुछ नहीं करो, आप इसे एन टू में कन्वर्ट कर दो। समझ आ गया, वेरी इजी, ठीक ना। तो ये बन गया मेरा प्रोडक्ट ए। ये क्या बन गया, प्रोडक्ट ए। क्या बना है, नाइट्रोजन, तो नया नाइट्रोजन लग गया ऐसे ऐसे। क्लियर है जी इतना? सो मेरा प्रोडक्ट ए बन गया है जो हमें बनाना था। आप इसे डायरेक्ट भी लर्न कर सकते हो क्योंकि मुझे यहाँ पे रीअरेंजमेंट रिएक्शन को ज़्यादा समझाना है, तो आप सीधे से याद कर लो, कभी भी प्राइमरी अमीन दिया रहे उसके साथ नाइट्रस एसिड की रिएक्शन करा रहे हैं तो क्या बनाना है आपको, अमीन को हटा करके एन एच टू को हटा करके एन टू बना देनी है उसे, है ना। एक नाइट्रोजन यहाँ से मिल जाता है उसको। तो ये तो बन गया मेरा डायजोनियम सॉल्ट। अब आगे का रिएक्शंस कैसे होगा सोचो। अब आगे कुछ भी नहीं कर रहा है वो, आगे उसने ओनली हिट दे रखा है। तो यार तुमको, आपको पता है हिट दिया है मतलब क्या समझ आ रहा है, अच्छा लिविंग ग्रुप है कोई जो अपने आप में बहुत स्टेबल है, कौन, एन टू। तो यहाँ से ना एन टू गैस बाहर निकल जाएगा। जैसे हीट दे रखा है समझ आ गया कि एन टू गैस बाहर निकलेगा, लेकिन वो एन टू गैस बाहर कैसे जाएगा, देखो कैसे जाएगा, थोड़े से समझा करो चीज़ों को, नहीं तो ना आप अगर रट लोगे तो नहीं समझ पाओगे चीज़ों को। यहाँ पे नाइट्रोजन के पास है पॉजिटिव चार्ज, है पॉजिटिव चार्ज, तो ऑब्वियस जब एन टू बाहर जाएगा तो यहाँ के इलेक्ट्रॉन को लेके जाएगा, राइट। एन टू अगर स्टेबल फॉर्म में बाहर जाएगा तो ये क्या करेगा, इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को लेके जाएगा। तो ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को लेके चला जाता है, और जैसे ही वो इलेक्ट्रॉन को लेके गया तो कार्बन पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। तो हमारा बन गया क्या, कार्बोकेटायन। अब देखो आगे रिएक्शन में क्या हुआ, सी एच टू, और ये जो सी एच टू था उस पर उसका इलेक्ट्रॉन को एन टू लेके चला गया है, तो इस पर लग जाएगा पॉजिटिव चार्ज। तो यहाँ से मुझे पता चला यार अब इसके पास तो पॉजिटिव चार्ज लग गया और ये हमारा इंटरमीडिएट बन गया क्या, कार्बोकेटायन। अब ये कार्बोकेटायन में होगी रीअरेंजमेंट। आपने ये जीओसी में बहुत अच्छे से पढ़ा है कि जब भी कार्बोकेटायन का फॉर्मेशन होता है तो वो रीअरेंजमेंट करता है, अपने आप को रीअरेंज करता है, जिससे कार्बोकेटायन को स्टेबिलिटी प्रोवाइड कर सके। यहाँ पे जो मेरा कार्बोकेटायन बना है वो कैसा कार्बोकेटायन है, प्राइमरी कार्बोकेटायन। कैसा है, प्राइमरी, एक ही आर ग्रुप जुड़ा है ना उससे। तो ये क्या करेगा, रीअरेंज होगा और ये जाके इसके साथ अटैच होकर रीअरेंज हो जाएंगे, और ये अरेंजमेंट के थ्रू क्या बना लेगा, सेकेंडरी कार्बोकेटायन का फॉर्मेशन करेगा। क्या करता है यहाँ पे आगे, rearrangement reaction, here अरेंजमेंट, यहाँ पे रीअरेंजमेंट होगा और रीअरेंजमेंट के थ्रू ये बना लेते हैं, उधर जाके अटैक मारा, ठीक है, ठीक है, वहाँ पे जाके अटैक मारा, पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे आ जाएगा और ये जाएगा आपका थ्री, हो गया, ऐसे ही होगा। तो यहाँ पे होता है रीअरेंजमेंट रिएक्शन और due to rearrangement reaction positive charge इसमें आ जाएगा और ये इस टाइप के जो है उसको फॉर्म कर देंगे, ठीक है। तो ये रीअरेंज कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हो गया। तो ये बन गया मेरा कौन सा प्रोडक्ट, बी। इसको क्या बोलोगे आप, बी प्रोडक्ट। ये बन गया है हमारा बी रीअरेंज्ड कार्बोकैटायन। अब जैसे ही हम इस बी बने हुए प्रोडक्ट के साथ रिएक्शन करा दें, किसकी, वाटर की, किसकी रिएक्शन करा देते हैं, वाटर की। तो वाटर आपको पता है O H negative N H, तो ओ एच आकर के इसके साथ अटैच हो जाएगा और जो फाइनल प्रोडक्ट है वो क्या बन जाएगा, C H, C H three और यहाँ पे आ जाएंगे आपके ओ एच ग्रुप, होगा। This the final product. अब बताओ कि कौन सा name reaction हमने पढ़ लिया, सोचिए जल्दी से, कौन सा name reaction हमने पढ़ लिया, कौन सा है ये, प्राइमरी अमीन से किसका फॉर्मेशन, अल्कोहल का फॉर्मेशन। क्या होता है, Demjanov Rearrangement Reaction. क्या पढ़ा हमने, Demjanov Rearrangement Reaction. समझ आ गया ना। सो, जब हम धीरे धीरे मैकेनिज्म किए तो बहुत अच्छे से हमको समझ आ गया। वन स्टेप में भी इसको कंप्लीट कर सकते हैं, अगर आपके पास टाइम नहीं है और आपको ब्रेन में है तो बहुत इजी वे में हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। कैसे इजी वे में सॉल्व कर सकते हैं, अब इसी को ना थोड़ा स्वीट एंड शॉर्ट तरीके से देख लो एकदम फटाफट से कि यार होगा क्या, तो कुछ भी दिखेगा नहीं आपको। यहाँ से समझ आया हमें, कुछ भी नहीं था, सीधे से समझ आया कि यहाँ पे आर है, यहाँ पे सी एच टू था, यहाँ पे सी एच टू था, यहाँ पे एन एच टू। जैसे ही नाइट्रस एसिड से हमने रिएक्शन कराया तो नाइट्रस एसिड से रिएक्शन करते ही ये R C H two, C H two और ये एन टू में चेंज हो जाता है। बस आगे हमने कर दिया हिट, हिट करते ही एन टू बाहर, एन टू गैस करके बाहर, तो हमारे पास बन गया carbocation C H two and C H two, यहाँ पे पॉजिटिव। कार्बोकैटायन अनस्टेबल था, पॉजिटिव चार्ज यहाँ गया, ये यहाँ रीअरेंज हो गया, यहाँ पे रीअरेंजमेंट हुई, रीअरेंजमेंट से C H C H three और यहाँ पे आ गया पॉजिटिव। जैसे ही हमने इसको वाटर से रिएक्शन कराई, सी एच, यहाँ पे ओ एच और यहाँ पे C H three, this the product. मैंने क्या कहा था, मैकेनिज्म सीख गए तो विद इन सेकेंड आप प्रोडक्ट को बना सकते हैं। क्लियर है ना ये? एक दो और करना चाहेंगे, Demjanov reaction rearrangement reaction, एक आध क्वेश्चन और करके देखते हैं।
कुछ और एग्जांपल ले लेते हैं कि कैसे हम रीअरेंज कर सकते हैं चीज़ों को। सो, है मेरे पास क्या, एक फोर मेंबर रिंग में एन एच टू है, ठीक है। रिएक्शन सारे सेम होने हैं। क्या क्या होगा सोच के देखिए कैसे होंगे रिएक्शन। इसमें सबसे फर्स्ट रिएक्शन करा दी जाएगी किसकी, एच एन ओ टू की, किसके प्रेजेंस में, लो टेम्परेचर में। हो गया ऐसा। तो रिएक्शंस आगे कैसे होने वाले हैं, बहुत सिंपल वे में ही होगा। आगे रिएक्शन तो ज़्यादा कुछ नहीं है, हमारा अमीन जो है वो चेंज हो जाएगा, किसमें चेंज हो जाएगा, एन टू में। ये पता है आपको, बहुत अच्छे से पता है। ओपन करके लिख दूँ, ये एन टू में चेंज हो जाएगा, होगा क्योंकि नाइट्रस एसिड है, पहले पता दिया था मैंने। अब यहाँ पे आ गया पॉजिटिव चार्ज। यार अब ये ना लीव कर जाएगा, क्यों लीव करेगा, क्योंकि आगे दे रखा है हीट। हीट करते ही हमारा एन टू गैस बाहर निकल जाएगा, और एन टू गैस कैसे बाहर निकलेगा, तो यहाँ के इलेक्ट्रॉन्स को ले करके। जैसे ही वो इलेक्ट्रॉन्स को लेकर के बाहर गया, मेरा ये जो फोर मेंबर रिंग था उस पर आ गया पॉजिटिव चार्ज। फोर मेंबर रिंग पे क्या आ गया है, पॉजिटिव चार्ज। अब यहाँ पे ये रीअरेंजमेंट होगी, क्या हो जाएगा, रीअरेंजमेंट होगा। और रीअरेंजमेंट कुछ ऐसा होगा यहाँ पे कि ना इसको ज़्यादा स्टेबल बनाया जा सके। तो आपको पता होगा कि इसे मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ, देखना कैसे रीअरेंजमेंट हो रहा है ये। आप इसे कुछ ऐसा भी लिख सकते हो कि ना ये इस कार्बन पे आ जाए आपका सी एच टू और इस कार्बन पे हो जाए पॉजिटिव चार्ज। लिख सकते हैं थ्रू द रीअरेंजमेंट. क्या कराया हमने, रीअरेंजमेंट कराया है, थ्री मेंबर रिंग बना दिया है, यहाँ से करके यहाँ अटैक कराया और उसको फ्री छोड़ दिया, ठीक है। आपको ये चीज़ें पता है कि हमारे इस कार्बोकेटायन, दिस द, ये क्या है हमारा सेकेंडरी कार्बोकेटायन है, सेकेंडरी कार्बोकेटायन है ना, ये दो आर से अटैच है। सेकेंडरी कार्बोकेटायन से ज़्यादा स्टेबल होता है मिसलेनियस कार्बोकेटायन जो मैंने अभी बनाया है। क्यों? क्योंकि ये इधर से भी स्टेबलाइज होता है और इसके भी वैकेंट साइड से स्टेबलाइज होता है। तो ये क्योंकि ज़्यादा स्टेबल है तो यहाँ पे इस टाइप का रीअरेंजमेंट होगा।
और फोर मेंबर रिंग से थ्री मेंबर रिंग का फॉर्मेशन हो जाता है। बार बार आपके ब्रेन में ऐसा आता है यार ऐसे कैसे पॉसिबल है कि थ्री मेंबर से फोर मेंबर ज़्यादा स्टेबल होता है तो हम थ्री मेंबर नहीं बनाएंगे। लेकिन जब आप रीअरेंजमेंट पढ़ते हैं तो आपको ज़्यादा फोकस करनी है किस पे, स्टेबिलिटी ऑफ द कार्बोकेटायन। अगर मेरे थ्री मेंबर रिंग बनाने से ज़्यादा स्टेबल कार्बोकेटायन का फॉर्मेशन हो रहा है तो नो डाउट्स मैं थ्री मेंबर रिंग बना सकती हूँ। तो आगे बन जाएगा थ्री मेंबर रिंग और बस फिर वाटर से रिएक्शन करा दो। तो जैसे ही वाटर से रिएक्शन होगा भाई यहाँ से तो ओ एच नेगेटिव निकल जाएगा और ये एच पॉजिटिव ये जाके वहाँ पे अटैच हो जाएगा और हमारा फाइनल प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा थ्री मेंबर रिंग के साथ C H two and O H. This the product. ये क्या है, प्रोडक्ट है। समझ आया? तो इस रिएक्शन को हम बोलते हैं Demjanov Rearrangement Reaction. होप आपको समझ आ गया है। बिल्कुल इसी सीक्वेंस में आगे भी पढ़ेंगे। अच्छा, लर्न करने का ट्रिक अगर मैं बताऊं तो बस कुछ नहीं करनी है, सीधे से याद रखो। रिएक्टेंट में अगर मुझे प्राइमरी अमीन दिया है, साथ ही आपको नाइट्रस एसिड दिख जाए और बस हीट, ठीक है। क्या क्या बोला मैंने, हमारे पास सबस्ट्रेट में वो दे देगा अमीन, नाइट्रोजन कंटेनिंग ग्रुप, उसकी रिएक्शन करा देगा नाइट्रस एसिड से, तो डाइएजोनियम साल्ट हमारे में मिल जाएंगे और उसी डाइएजोनियम साल्ट को बस हीट कराएगा वो और फिर रीअरेंजमेंट होगी। रिएक्शन में इंटरमीडिएट बनता है कार्बोकेटायन, इसलिए यहाँ पे रीअरेंजमेंट होता है और फिर डायरेक्ट प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो जाता है। तो इसी को बोलते हैं हमारा name reaction. Thank you.